नजे डालते हैं आज के विश्तारी समाचानों पर एक तरफ जहां पूरे बिश्व में करुणा भाईरास के रोक्ताम के लिए चीकि सक राज़वकेंद सरकार कारे कर रहा है तो इसी दोरान भारत में भी इसका कारवाई जोनों पर चला है बारागाटी के विविन चेत्र में जिलापरशाचन तता स्वास्त विवाग दिन रात एक कर चीकि सकों के सहयोग से करुणा भाईरास कोविड-19 के रोक्ताम में दिन रात एक कर कारे कर रहे हैं तो इसी दोरान कई चेत्र में कई बारतात भी हो रहे हैं लख्यपूर विजार्ण सवा केंद्र में बीमार ग्रस्ट एक बच्ची का एक मौत हो जाने पर लोग में छोक की स्थिति बनी हुई है शूत्र का नुसार लक्षपूर प्राथमिक स्वास्त केंडर में बच्ची को ऐसे ही दूसरे बिमारी की बज़र से भरती करवाया गया लेकिन इस छेत्र में एम्बूलेस परेशेवा न रहने पर इस बच्ची को शिल्चची किसा महाविताला में भेजा नहीं जा सका जिसके चलते बच्ची की लक्षपूर अस्पताल शेत्र में ही मौध हो गई परिबार सरस्वों का कहना है कि लक्षपूर प्राथमिक स्वास्त केंडर में एक साधान बाहन के जरी बच्ची को लाया गया था लेकिन इस छेत्र में एम्बूलेस न रहने पर उन्हें छिल्चची कि से मेडिकल कोलेज में नहीं भेजा गया और स्वास्त केंडर कर्तिफक्त द्वारा ऐसे शुविदा प्रतां ना के जाने पर बच्ची की मौत हो गई इस संदर में स्वास्त केंडर के स्वालिया निशान लग रहा है तो वहीं दूसरी और बच्ची की मौत को लेकर लोगों में नाराज़गी का महाल भी है। स्वास्त विभाग मामले के चानवीन के साथ साथ जल्द जल्द 108 तथा दूसरे स्वास्त परिश्वा लागू के जाने का प्रयास कर रहा है। स्वास्त